नमस्कार जी, मैं rajan chaudhary motivational speaker आपके लिए फिर एक motivational story लेकर के आया हूं, जिससे आप बड़े उत्साहित हो जाओगे और कुछ करके दिखाओगे। एक बार ना एक बच्चे को अपने गार्डन में किसी टहनी से लटका हुआ एक बटरफ्लाई कोकून दिखाई दिया। वो डेली उस कोकून को देखने लगा। एक दिन उसने ध्यान दिया तो पता चला कि उस कोकून में एक छोटा सा होल बन गया है। उस दिन वो वहीं बैठ गया और घंटों उसे देखता रहा। उसने देखा कि एक बटरफ्लाई उस खोल से बाहर निकलने की बड़ी कोशिश कर रही है, बट बट बहुत ट्राई करने के बाद भी वो उस होल से नहीं निकल पा रही थी। वो फिर बहुत शांत हो गई, बिल्कुल शांत हो गई, मानो उसने अपनी कोशिश से हार मान ली हो। उस बच्चे ने डिसाइड किया कि वो उस बटरफ्लाई की हेल्प करेगा। उसने एक कैंची उठाई और बटरफ्लाई के बाहर जो निकलने के रास्ते को, कोकून के मुंह को बटरफ्लाई इजीली बाहर निकल सके, और और यही हुआ। वो बटरफ्लाई बिना किसी स्ट्रगल के इजीली बाहर निकल आई, पर अब उसका शरीर सूजा हुआ था और पंख सूखे हुए थे। वो बच्चा अब बटरफ्लाई को ये सोचकर लगातार देखता रहा कि वो किसी भी टाइम किसी भी टाइम अपने पंख फैलाकर उड़ने लगेगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, बल्कि इसके ऑपोजिट हुआ। वो बटरफ्लाई कभी उड़ नहीं पाई और उसने अपनी बाकी की जिंदगी इधर उधर घसीटते हुए बिता दी। वो छोटा बच्चा अपने दया भाव में ये नहीं समझ पाया कि दरअसल कोकून से बटरफ्लाई के बाहर निकलने के प्रोसेस को नेचर ने इतना डिफिकल्ट इसलिए बनाया ताकि उसके ऐसा करने से बटरफ्लाई के शरीर में जो मौजूद लिक्विड सब्सटेंस उसके पंखों में पहुंच सके और वो होल से बाहर निकलते ही उड़ सके। एक्चुअल में हमारी लाइफ में भी स्ट्रगल ही वो चीज है जिसकी हमें रियल में नीड होती है। यही हमें सिखाता है और time more powerful and experience बनाता है। अगर हमें भी बिना किसी स्ट्रगल के ही सब कुछ समझेंगे और ना ही हम डेवलप हो पाएंगे बल्कि अपंग रह जाएंगे। इसीलिए लाइफ में स्ट्रगल को खुले दिल से स्वीकारना और अपनाना चाहिए दोस्तों। तो दोस्तों अब बारी है आपके कमेंट्स की, लाइक्स की, शेयर की। ये टॉपिक आपको कैसा लगा कमेंट के जरिए मुझे जरूर बताना। आपके कमेंट से मुझे प्रेरणा मिलती है कुछ अच्छा करने की। और मेरा YouTube channel Rajan Chaudhary motivational speaker के नाम पर सब्सक्राइब करना मत भूलना। So till then take care, be inspired, motivated रहो, खुश रहो, दूसरों को खुश रखो, लगा दो चोर, चक दो फट्टे, दिखा दो दुनिया को कि आप भी एक सेलिब्रिटी हो। Thank you so much.